हाई गाईज मेरा नाम है दिपतनु आप सभी देख रहो मेरी चैनल दिपतनु शील को तो दोस्तो आज है फेस्बूक पेज सेटिंग सीरीज का तीसरा एपिसोड और आज के एपिसोड पे हम सिखेंगे फेस्बूक पेज का इंटरनेल एसियो स्टक्चर कैसे सेट करना होता ह है पूरा सेटिंग आज सिखाऊंगा तो वीडियो बहुत ही जादा नॉलेजबल और इंफरमेटिब होने वाला है तो अभी से वीडियो को कर दो लाइक और एंट तक जरूर देखना वीडियो को तो दोस्तो पिछले दो एपिसोड पे हमने सबसे पहला एपिसोड पे सिख जाता कि वीडियो कोवर कैसे डालना होता है पेज पे और जो प्रोफाइल है वो कैसे डाला जाता है इसका क्या साइजेस होता है और आज के एपिसोड पे जो हम सिखेंगे ये फेजबुक पेज के रीच को बराने के लिए फेजबुक इंटरनेल एस यो को इंप्रूब करन मैं आप लोगों को ये समझा देता हूँ आज के इस वीडियो पे हम एसियो के हवाले से सीखेंगे क्या और जो लोगों को ये मालुम नहीं एसियो क्या है तो मैं एक ब्रिफ डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ यापर एसियो का मतलब होता है सर्च इंजिन ऑप्टिमाइज जैसे के मान लो कोई भी आदमी फेस्बूक एंवर्मेंट पे अगर दिप्तनुशिल ब्लॉक को सर्च करेगा तो उसे वो पेज सबसे उपर देखने के लिए मिले अगर कोई भी बेक्ति गुगुल पे जाके दिप्तनुशिल ब्लॉक सर्च करे तो दिप्तनुशिल ब्लॉ वाले से स्ट्रेटेजी है स्ट्रेटेजी के लिए हमको करना होता है वो स्ट्रेटेजी क्या है वो भी आज के इस वीडियो पे मैं दिखाने वाला हूँ तो सबसे पहले हम चले जाते हमारे पहले पेज पे जो के है दिपतनुशील वाला पेज तो यहाँ पे आप देख सकते ह पहला पेज़ पे में लेंड हो गया तो सबसे पहले आज जो हम सीखेंगे इंटरनेल एसियो इसका सबसे पहला जो पार्ट है वो है डिजिटल दिपतनुशिल करके यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यूजर नेम डाला हुआ है मैंने बहुत सारे ऐसे पेज़ेज देखे है जहाँ पे बहुत जादा फॉल्वर हो जाता है मगर यह जो है यह बाइडिफर्ट यूजर नेम ही लोग छोड़ देता है अगर छोड़ दोगे तो आप आपके पेज़ के रीच को बराने में जो एक एडवन्टेज आप एट कर सकते थे उसको आप मीस कर रहे हो तो आज मैं सिखाऊंगा यह डालना कैसे है कैसे डाला जाता है और इसके पीछे का स्ट्रेटेजी क्या होना चाहिए उसी के साथ बहुत सारे लोग यह पूस्ते है कि सर आपने आपके फेस्बुक पेज को कैसे इतना अच्छे से सजा के रखे हो आपका तो यहाँ पे जाते ही एक फोटो के जैसा आता है अबाउट दिपतनुशिल बोल के और उसी के साथ एक स्टोरी भी लिखा हुआ आता है तो यह कैसे डाला जाता है यह भी आज के इस वीडियो पे सिखाऊंगा इसका benefit क्या है यह भी बताऊंगा और आपको इसको डालना कैसे है बराबर से यह भी पूरा detailing में आज के वीडियो पे आपको जानकरी मिलेगा तो सबसे पहले चला जातो मैं आज का जो पेज है हमारा डेमो वाला जिस पे मैंने काम स्टार्ट किया था पहले इस पेज को create किया उसके बाद template select किया और video बगेरा add किया cover पे आज हमको दिखाऊंगा अभी के SEO जो है internal वो कैसे किया जाता है तो सबसे पहले आप अगर ऐसे पेज पे आओगे तो आप देख सकते हो इस पेज पे अभी create page add the rate username है कुछ भी username नहीं है और अगर हम थोरा करके नीचे जाए तो about यहापे है सिर्फ जो मैं category चूस किया हूँ वो और यहापे कुछ भी उस तरीके का our story वाला कुछ नहीं आ रह option पे click कर देना है तो मैंने अभी about पे click किया है तो आपको भी ऐसे ही about पे click करना है याद रखना दोस्तो जैसे ही आप about पे click करोगे थोरा सा drag करके नीचे आएंगे तो यहापे आप देख सकते हो general करके लिखा हुआ एक option आपको मिल जाएगा जहापे category आपने जो primary choose करके आज हम username add करेंगे और वो username हम हमारे SEO को ध्यान में रखे ताकि कोई भी लोग अगर search करें तो उसको वो चीज मिले तो आपको सबसे जादा benefit username पे तब मिलेगा जब आप आपके page के जो theme है category है या topic है उसको include कर पाओगे आपके username पे फिरहाल मेरा जो यह page है यह blog page है यहापे मेरे जीबन पे करता हूँ उसका एक personal blog create किया है तो मैं चाहता हूँ username पे blog भी आए ताकि कोई भी बंदा blog से search करें तो उसे मेरा page देखने के लिए मिले के facebook पे ऐसा एक page है जो blog से belongs करते हैं तो blog भी मैं username में trickfully रखोंगा और चाहता हूँ जो मेरे personal नाम से search करें उसे भी मेरा ये page देखने के लिए मिले तो ये मेरा strategy है आज का आप लोग आपका जो मतलब page का criteria होगा उस हिसाब से आप रख सकते हो जैसे traveler अगर आपका traveler blog है तो आप use कर सकते हो traveler blog ताकि आपका और जादा niche को define करके आप use कर पाओ जैसे दिपतनोशिल traveler blog ऐसा हम use कर सकते ह मेरा जो इस page का motto है यहापे सिर्फ travel नहीं यहापे food भी आ सकता है खाना भी आ सकता है तो मैं सिर्फ एक personal blog रख रहा हूँ इस बज़े से अगर आप food से related blog create करते हो तो आप ऐसा भी use कर सकते हो आपका नाम फिर food blog ठीक है दोस्तों तो यह होता है strategy आप username यहापे आप देख स यहापे आपको डालना है जो आप trickfully चाते हो डालने के लिए तो मैं चाता हूँ मेरा जो page name है वो ही username हो तो मैं क्या कर रहा हूँ मेरा दिप्तनू फिर शिल वो लिख रहा हूँ और उसी के साथ blog भी लिख दे रहा हूँ ठीक है दोस्तों दिप्तनू शिल blog तो इसी name से page name और मैं चाता हूँ URL जो है वो भी इस name से हो अब मैं URL बोल रहा हूँ तो बहुत सारे लोग यह सोच रहे होंगे URL पे यह नाम कैसे जाएगा तो आप मेरा present page का example देख लो यह page पे मैंने digital दिप्तनू शिल करके लिख के रखा था username तो यहाँ पर आप देख सकते हो facebook.com के बा दिप्तनू शिल या digital दिप्तनू सर्च करेगा तो chances हो जाएगा कि मेरा जो यह page है यह सबसे उपर आए तो यही benefit होता है ACO का तो मैं चाता हूँ दिप्तनू शिल ब्लॉक से कोई भी बंदा सर्च करे तो उसको वो मिले आप आपके हिसाब से यहाँ पे नाम include करना आपके category से आपके theme के हिसाब से तो यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे ही मैंने नाम लिख दिया है यहाँ पे मैंने mistake किया है L नहीं डाला तो L भी डाल दिया और जैसे ही लिखा है तो यहाँ पे आप देख सकते हो यह tick mark है इसका मतलब है यह जो नाम है मैं username रख सकता हूँ यह available है जब मैंने मेरा दिप्तनोशिल पेज का नाम रखा था मैं चाता था ये नाम मैं दिप्तनोशिल रखू मगर already किसी ने username दिप्तनोशिल चूस कर लिया था तो मैं वो नहीं ले पाया तो मैंने trickfully यहाँ पे digital add कर दिया क्योंकि ये page digital marketing से जुरे हुआ है तो इसलिए मैंने trickfully ये use किया तो आप लोग भी जब नाम username चूस करोगे तो हो सकते है वो username already किसी ने ले के रखा है उस टाइम पे आपको prefix, suffix add करना है आगे पीछे आपके page से related कुछ चीज add करना है जो लोग search करें तो ये हो गया उसके बाद आपको simply से create username पे click कर देना है तो मैंने click कर दिया ये बहुत छोटी छोटी और deep चीज़े है अब देखो you are all set मतलब मेरा इस page का username जो है वो set हो गया है at the rate diptonusilblogs अब इसका जो benefit है वो क्या मिलेगा आप चाहो तो किसी भी लोग को fb.me slash diptonusilblogs ये link send करोगे तो उसको आपका page मिल जाएगा ये mobile format में मिलेगा m.me mobile format में आता है तो mobile पे open करने के लिए ये link होता है तो ये custom link भी आपका generate हो गया है और उसी के साथ आपका page जो है आप diptonusilblogs के नाम से set हो गया है ठीक है दोस्तो तो ये आपको करना है तो ये अगर आप करोगे तो ही आपको benefit जो है मिलेगा तो मैं इस page का अभी फिरहाल set कर चुका हूँ या पर आप देख सकतो ये set हो गया है आप थोरी देर बाद ये जो है यहाँ पर reflect होना शुरू हो जाएगा अब जो हमारा दूसरा पार्ट है आज के internal SEO का जो की बहुत बहुत important है वो है आप लोगों के दुआरा ही पूछा गया कि our story बाला पार्ट आप कैसे डाल लेते हो ये जो आता है इतना customize किया हुआ है ये कैसे आते है बहुत easy है ये अभी सिखाऊंगा ठीक है तो इसके लिए आपको आना है इसी about section पे और यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाएगा story वाला option तो यहाँ पर ही आपको जो add करोगे आप उसके बाद आपके page पे वो home screen पे जाओगे तो right hand side पे नीचे reflect होगा about section के बाद तो यहाँ पर ही इसका edit करना होता है अब इससे होगा क्या इससे होगा आपका internal SEO जो है वो बहुत strong होगा इससे भी आप reach बरा सकते हो क्योंकि search engine को आप थोड़ा बहुत fit दे रहे हो इस page के बारे में ताकि कोई भी बंदा अगर facebook पे search करे या google पे search करे आपका page थोड़ा उपर उठके आए तो इसको भी trickfully use करना है आप इसको use कैसे किया जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक option है edit page info और यहाँ पर एक option है finish your story to tell people more about you तो इस पर आपको simply से एक click कर देना है ठीक है दोस्तो तो मैं यहाँ पर click किया जैसे ही click करूंगा एक page ऐसा ही open होके आएगा तो यहाँ पर आपको image drag and click to image मतलब यहाँ पर आप drag करके भी image को लाके डाल सकते हो या फिर add कर सकते हो तो मैं चाहता हूँ मेरे PC से add करो आप चाहो तो आपके mobile से भी add कर सकते हो तो मैं अभी यहाँ पर click कर दूँगा ठीक है दोस्तो और मैं चाहता हूँ एक image को upload करने के लिए तो upload new photo में click करूँगा तो मेरे system से अगर आप लोग mobile से use कर रहे हो तो आपके mobile से image को add कर सकते हो ठीक है तो मैं already custom image बना के रखाता है मैं यह उठा ले रहा हूँ और इसको open कर दे रहा हूँ तो यह आ जाएगा अभी मेरे इस part में तो आभी यह load हो रहा है तो यहाँ पर reflect होना शुरू हो जाएगा तो आभी देख सकते हो image हमने डाल दिया वो ही image जो आभी यहाँ पर डाला है वो ही reflect होता है इस जगा पर जो image आप देखते हो ठीक है दोस्तो तो यह image आ गया अब आप लोग सोच रहेंगे इस image को बनाओं कैसे इतना अच्छे से यह fit कैसे बैटा है तो इसका size क्या है तो यह मैंने बनाया है pixel lab जो creator है image को हम edit करते है pixel lab app से जो आप android पे भी install कर सकते हो उसी से मैंने बनाया है और इसके उपर dedicated video और चैनल पे भी है कि pixel lab से कैसे edit करके image को बनाया जाते है तो उसी में मैंने बनाया और इस image का जो size यह याद रखना है आपको यह 981 into 363 size में है इसका जो resolution है इसका जो size वो है 981 into 363 तो आपको इसी format पे इसको बनाना है ताकि इस format पे यह fit बैठे उसके बाद थोड़ा सा drag करके नीचे आए तो यहापे आप देख सकते हो आप title लिख सकते हो तो मैं title क्या देना चाहते हो आप यहापे लिख सकते हो तो मैं चाहता हो मेरा जो blog name है वो ही title रहे तो मैं मेरा blog name को ही रख रहा हो आप चाहो तो आपका जो भी category है जो भी आप keyword चाहते हो के लोग सर्च करे तो आपका page देखने के लिए मिले वो भी आप यहापे include कर सकते हो तो मैंने लिखा मेरा जो name है with blog अब यहापे आपको दिखने के लिए मिल रहा है write something यह जगा को छोड़ना मत यहापे अच्छे से आपको लिखना है क्या लिखोगे यहापे आपको keyword add add कर करकरके एक story के जैसा लिखना है जिससे लोगों को आपके page के बारे में एक brief description मिले कि यह page है किस चीज़ के ऊपर इस page पे आने के बाद लोगों को क्या जानने के लिए मिलेगा और trickfully आपको इड़ इड़ आपके keywords जैसे कि blog है travel blog है तो travel blog travelers ऐसा जो keywords होते हैं उसको भी add करते जाना है मगर एक चीज़ याद रखना है या storytelling के जैसा ही add करना है ताकि SEO अच्छा हो तो फिरहाल example के लिए मैं इतना सा part लिखके रखा हूँ मैं बाद में इसको और भी अच्छे से लिखूँगा ताकि SEO भेलो जादा मिले मगर फिरहाल मैं आप लोग को example दिखाने के लिए लिख लिया या पर आप देख सकतो digital marketing professional अगर कोई सर्च करें मैं चाहता हूँ मेरा ये blog मिले क्योंकि मेरा और एक page है जो digital marketing से है तो मैंने video creator लोगों के लिए भी रखा है क्योंकि मैं video create करता हूँ YouTube creator इंडिया भी हूँ इसलिए मैंने ये भी use किया है blogger तो चाहिए चाहिए क्योंकि blog page है तो ये सब keyword enter किया है मैंने बस आप चाहो तो या पर आपका ये page किस बज़े से है इस page पर क्या मिलेगा क्यों useful है इस page का intention क्या है सारे चीज यहाँ पर लिख दो जितना अच्छे से लिखोगे story उतना अच्छा internal SEO अच्छा होगा लोगों को keyword से search करने में आपका page उपर मिलेगा और उसके बाद last पर आप आपके social media links भी add कर दो तो यहाँ पर देगो trickfully मैंने YouTube links, मेरा Instagram links Twitter links भी add किया है यहाँ पर links add करने से आपका page का reach पतलब Facebook कम नहीं करेगा क्योंकि यह part दिया ही गया है ताकि आप आपके story बता पाओ आप लोगों को जादा involve कर पाओ अगर content पर आगर आपने YouTube का link डालोगे तब जाके आपका reach घटेगा तो इसको लेके tension नहीं करना है तो इतना part add करने के बाद थोरा सा नीचे आओगे तो यहाँ पर आप दो option रहता है एक save एक publish तो save भी कर सकते हो publish भी कर सकते हो फिरहाल मैं publish भी कर देता हूँ ठीक है? क्योंकि publish करने पर वो आ जाएगा उस part पर तो मैंने publish पर क्लिक कर दिया अब यह save हो रहा है और publish होके refresh होके आ जाएगा तो अभी आप लोग देख सकते हो जो हमने username fix किया था वो अभी reflect हो रहा है यापे आ गया है और facebook.com के बाद भी जो auto generated numbers रहता है वो change हो गया है और जो मैंने custom URL बना ही लिया है दिप्तनुशिल ब्लॉक के नाम से तो धीरे धीरे आप यह search पे भी improve होता जाएगा जैसे जैसे हम लोग इस page का SEO को दिप्तनुशिल ब्लॉक को target करके और भी ज़ादा अच्छा करेंगे तो और उसी के साथ जो हमने अभी story section add किया था वो भी आपे reflect होना शुरू हो गया है आप देख सकते हो मैं अभी यहाँ पे आप लोगों दिखाता हूँ कि जो story हमने add किया था वो कैसा reflect हो रहा है आप लोग देख सकते हो यहाँ पे story भी reflect हो रहा है जो हमने डाला था तो यह customization भी आभी हो चुका है इस page का तो दोस्तों आज मैंने जितना भी SEO का internal structure दिखाया है यह benefit आपको day by day धीरे धीरे मिलना शुरू होगा क्योंकि search engine optimization पे जाने के लिए थोरा सा time लगता है ऐसा नहीं कि आपने अभी किया और अभी जाएंगे यह धीरे धीरे आपको benefit देता जाएगा और आपको धीरे धीरे आपका SEO internal page का जो improvement है वो करता रहना है तो आज के Facebook page setting series का तीसरे episode पे हमने Facebook SEO के बारे में बहुत सारे चीज़े सीखा है और आने बाले fourth episode पे मैं और भी Facebook page internal SEO के बारे में आप लोगों को सिखाने वाला हूँ जो के और भी थोड़ा deep होगा और भी थोड़ा बहतर होगा और आने बाले टाइम पे आपके page के reach को बराने में आपके page के growth rate में as a new creator आप लोगों को लिए बहुत जादा benefited होने वाला है अगर आपने अभी भी हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सस्क्राइब कर लो ताकि आने बाले टाइम पे ऐसे वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच जाए आज के इस वीडियो पे इतना ही दोस्तों तब तक आप लोग खुश रहो अबाद रहो और ममी पपा का नाम कर दोस्तों बाइ